हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नेहा और मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों से अचार बनाने के दो तरीके शेयर करने वाली हूँ। एक तो जिसे आप बना करके तुरंत खा सकते हैं और दूसरे में भी आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, सिर्फ एक से दो दिन में वो बन करके तैयार हो जाएंगे। तो कैसे बनाया है चलिए आपको दिखाते हैं।
तो दो तरीके के अचार बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है मूली, गाजर और हरी मिर्च। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इन सबको अच्छे से धो लेना है। उसके बाद मूली और गाजर को आपको छील करके साफ़ कर लेना है। उसके बाद फिर हमें इसे लंबे लंबे टुकड़ों में काट लेना है। तो ये देखिए, एक तो मैं आपको काट के दिखाती हूँ। वैसे ये आपके ऊपर है कि आप इसे कैसे काटना चाहते हैं, गोल गोल भी काट सकते हैं या फिर इस तरह से जैसे मैं काट रही हूँ वैसे भी काट सकते हैं। तो सबको काट लेंगे। मूली मैंने थोड़ी ज़्यादा इसलिए ली है क्योंकि मैं आपको दो तरीके के अचार बनाऊँ बताऊँगी। मिर्च को क्या कीजिएगा, आप बीच से थोड़ा सा बस इसे काट दीजिएगा, पूरा काट के अलग मत कीजिएगा। अब हम क्या करेंगे, तो ये देखिए, आप कोई भी एक बर्तन ले लें जिसे आप गैस पे चढ़ा सकते हैं। उसके बाद आप उसमें डाल दीजिए गाजर को और आधा मूली डाल दीजिए, पूरा मूली नहीं क्योंकि आधे मूली का तो हम दूसरा अचार बनाएंगे ना। अब इसके बाद हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसे ढक के छोड़ देते हैं, पर हाँ एक बार हमें अच्छे से इसे चलाना होगा ताकि जो नमक है ना वो अच्छे से मूली और गाजर में लग जाए। ध्यान रखिएगा पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है और बिल्कुल लो फ्लेम पे हमें इसे ढक करके छोड़ना है, ज़्यादा देर नहीं छोड़ना है। तुरंत तुरंत आप इसे प्लेट को, ढक्कन को हटाइएगा और उसके बाद इसे चलाते रहिएगा, वरना ये जल सकते हैं। बस आपको ये ध्यान रखना है कि जैसे ही नमक पिघल जाए और मूली गाजर आपका सॉफ्ट हो जाए, वैसे ही आपको गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है और उसके बाद आपको मूली और गाजर को निकाल करके एक प्लेट में रख देना है, जिससे कि वो थोड़े से ड्राई हो जाए और उनका जो पानी है वो सारा सूख जाए। अब जो आधा मूली हमने बचाया था उसे एक जार में भर लें और अब उसमें हम हल्का सा हल्दी डालें जिससे कि उसका कलर निखर जाए। आधा चम्मच हम उसमें डाल रहे हैं लाल मिर्च पाउडर, आप तीखा अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, उसी के हिसाब से आप नमक भी डाल लें अपने टेस्ट के हिसाब से। अब क्या करेंगे, खट्टा करने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है नींबू का रस। ये खट्टा करने के साथ साथ ज़्यादा दिन तक स्टोर करने के भी काम आता है, ये ख़राब नहीं करता अचार को। अब इसमें थोड़ा सा अजवाइन और मंगरेल भी डालेंगे क्योंकि ये डाइजेशन में बहुत फ़ायदेमंद होता है, तो आप इसका यूज़ ज़रूर करें। अब सबको डाल करके अच्छे से ये देखिए इस तरह से हम इसे मिक्स करेंगे। तो ये देखिए अचार अच्छे से मिक्स हो चुका है, अच्छे से मूली में पूरा मसाला लग जाना चाहिए। अब मैं आपको ये देखिए एक कटोरी में निकाल करके दिखाती हूँ कि हमारा अचार कितना बढ़िया दिख रहा है। बस ज़्यादा नहीं, एक से दो दिन के बाद आप इस अचार को खा सकते हैं, ये बहुत टेस्टी है। अब एक जार में मैंने लिया है एक चम्मच पीली राई, जिसे सरसों भी कहते हैं, एक चम्मच लिया है मैंने सौंफ, इससे अचार का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आधा चम्मच लिया है मैंने जीरा, थोड़ा सा लिया है मैंने मेथी दाना, थोड़ा सा अजवाइन। अजवाइन हमारे डाइजेशन के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। थोड़ा सा हम मंगरेल भी डालेंगे। अगर आप नहीं भी खाते हैं तो भी आप इसका यूज़ ज़रूर कीजिएगा क्योंकि ये बिल्कुल भी पता नहीं चलता टेस्ट में और हमारे लिए फ़ायदेमंद तो है ही। तो ये देखिए इसे हम दरदरा पीस चुके हैं। इसी तरह से आपको भी इसका मसाला रेडी करना है। अब क्या करेंगे, एक बर्तन में हम डाल रहे हैं सरसों तेल। लगभग मैंने यहाँ पे तीन से चार चम्मच सरसों का तेल लिया है।
अचार में अक्सर सरसों का तेल ही आप यूज़ करें। अब ये देखिए, इसमें धुएँ निकलने लगे हैं। अब इस टाइम पे आपको क्या करना है, गैस को बंद कर देना है और थोड़ा सा मसाला डाल करके देखें कि मसाला कहीं जल तो नहीं रहा है। अगर मसाला नहीं जल रहा है तो फिर आप पूरे मसाले को इस तेल में डाल दें। तो ये देखिए, अब क्या करें, इसी के साथ मैं डाल रही हूँ इसमें हल्दी पाउडर थोड़ा सा, जिससे कि कलर निखरे। अब थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा नमक डाल रहे हैं क्योंकि हमने ऑलरेडी मूली और गाजर में तो नमक डाला ही था, बस मसाला जितना ही हम इसमें नमक डालेंगे। सबको अच्छे से एक बार मिक्स कर लेते हैं। अब जो गाजर और मूली को हमने भाप दिया था नमक डाल करके, ये देखिए ये बिल्कुल ड्राई है और सॉफ्ट भी हो गए हैं अच्छे से। तो अब हम क्या करेंगे, इसे हम मसाले में डाल देते हैं। इसी के साथ जो हमने मिर्च काट के रखी थी उसे भी हम इसमें डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें डाल रहे हैं नींबू का रस। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के नींबू का रस इसमें डाला है। इससे क्या होता है, जो अचार होता है वो अच्छा खट्टापन आता है और अचार हमारा ख़राब भी नहीं होता। अब सबको अच्छे से मिक्स कर लें। ध्यान रखिएगा जो मसाला है वो अच्छे से मूली, गाजर और मिर्च में लगना चाहिए, जिससे कि अचार का टेस्ट अच्छा लगे। अब ये देखिए जो अचार है सबको अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। अब मैं आपको इसे कटोरी में निकाल के दिखाती हूँ कि हमारा अचार कितना बढ़िया दिख रहा है और ये बन करके तैयार भी हो चुका है। अब आप जब चाहें इसे खाने में यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारे दो तरह के अचार बन करके तैयार हैं और दोनों ही अचार देखने में एक से बढ़कर एक हैं।
तो ये थी मेरी अचार बनाने के दो तरीके। इन दोनों ही तरीकों में से आप किसी भी एक तरीके से ना दुनिया की कोई भी अचार बना सकते हैं। मेरे दोनों ही तरीके आपको बताए हुए बहुत ही अच्छे हैं और अगर पसंद आए मेरा ये अचार का वीडियो तो एक लाइक तो ज़रूर कीजिएगा और अच्छे अच्छे कमेंट तो ज़रूर किया कीजिए यार, मुझे पढ़ने में बहुत अच्छा लगता है। ठीक है, चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। Thank you.